घरेलू छिपकलियाँ क्या खाती हैं? जो भी कीड़े या अरचिन हैं वे अपनी लंबी, चिपचिपी छोटी जीभ पा सकते हैं। यदि घरेलू मक्खियाँ, मच्छर, तिलचट्टे, फल मक्खियाँ हैं, उनमें से कोई भी रेंगने वाली, उड़ने वाली या हिलने डुलने वाली छोटी मक्खियाँ हैं जिन्हें आप पालतू जानवर के रूप में नहीं चाहते हैं। दूसरी ओर, छिपकलियाँ पूरी तरह से अद्भुत, साथ ही उपयोगी छोटे दीवार पालतू जानवर बनाती हैं। वे पूरी तरह से हानिरहित हैं। एक अपवाद फ्लोरिडा में आमतौर पर पाए जाने वाले छोटे पाँच या छह लाइन वाले स्किंक हैं, जो बिल्लियों के लिए जहरीले होते हैं अगर खाया जाता है और पक्षाघात का स्थायी रूप पैदा कर सकता है। हालांकि मैंने उन्हें अंदर रहना पसंद करने के लिए इच्छुक नहीं देखा है, हालांकि मुझे लगता है कि यह संभव है। आमतौर पर छिपकलियां निपुण शिकारियों से भी बच सकती हैं। हमारे पास एक छोटा सा हरा तिल है जो नियमित रूप से गर्मियों में एसी का आनंद लेने के लिए आता है और कभी-कभार सर्दियों में गर्मी का आनंद लेने के लिए। हालांकि आमतौर पर ग्रीनहाउस पसंदीदा शीतकालीन रिजॉर्ट है। वह एक कैबिनेट के अंदर एक निश्चित उच्च शेल्फ को पसंद करता है जिसमें कुछ दुर्लभ उपयोग किए जाने वाले नॉक नेक के अलावा बहुत कुछ नहीं होता है। बेशक कोई भी प्रजाति हो, विचार यह होगा कि बिल्लियां छिपकलियों को ना खाएं, और मेरी बिल्लियां हमेशा अच्छी तरह से खिलाई जाती हैं और आमतौर पर शिकार करने के लिए बहुत आलसी होती हैं। दूसरी ओर बिल्लियां तो बिल्लियां होती हैं और कभी-कभी वह छोटा तेंदुआ खेलने के लिए बाहर आ जाता है। जब हम अंदर छिपकली को देखते हैं तो हम ये पता लगाने की कोशिश करते हैं कि वह वहाँ क्यों है, जलवायु, खाद्य स्रोत की उपस्थिति या शायद ही कभी कुछ अंडे देने की जगह। फिर हम कोशिश करते हैं इसे पकड़कर एक सुरक्षित और उचित स्थान पर ले जाएं, बाहर, निश्चित रूप से ग्रीनहाउस के महीनों के दौरान जब ये ढका रहता है, कभी-कभी सब्जी के बगीचे में, कभी-कभी जंगल के किनारे तक, बहुत कुछ प्रजाति पर भी निर्भर करता है।